Desi agro में आपका स्वागत है। एक विंटेज ट्रैक्टर आप देख सकते हैं, काफ़ी पुराना ट्रैक्टर है ये, स्वराज 735 इस पे मेंशन्ड है। और ये ट्रैक्टर अब आपको इस मॉडल का देखने को नहीं मिलेगा। एक्चुअली ये बहुत पहले आया हुआ आया करता था। अब जो 735 के नए मॉडल्स आ रहे हैं वो अलग आ रहे हैं। तो तो इस ट्रैक्टर को आप देख सकते हैं, काफ़ी पुराना ट्रैक्टर है ये। इसमें कुछ डिटेल मेंशन है यहाँ पे। ऐसे यहाँ पे आप देख सकते हैं किस टाइप का है, आरपीएम क्या है, बॉक्स स्ट्रोक क्या है, और इसमें स्वराज और किर्लोस्कर मेंशन्ड है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे स्वराज मॉडल नंबर 735 और ये 1991 का ट्रैक्टर है, जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है। और इसमें आप देख सकते हैं बत्तीस दशमलव दो एच पी लिखा हुआ है, जो मैक्स पीटीओ पावर लिखा हुआ है इसमें।
तीन सिलेंडर में है।
और ये ट्रैक्टर जो है वो थ्री पिस्टन में आता है, जैसा आप देख सकते हैं। आज के जो नए ट्रैक्टर आ रहे हैं उनका कुछ मॉडल चेंज है, इससे बहुत सी चीज़ें चेंज है। जैसे अब इसको हम देख लेते हैं, इसमें इसका जो पंप है वो किस कंपनी का यूज़ हो रहा है वो हम देख लेते हैं। आ, इसमें तो ये माइको का शायद लग रहा है, पहले आते थे आ, माइको के, जिसमें माइको लग रहा है, माइको ही लग रहा है। आप लोग मुझे बताएं अगर किसी के पास इस टाइप के पुराने ट्रैक्टर हो तो मुझे बताएं कि उसमें किस कंपनी का पंप लगा है। अब तो स्वराज बोस कंपनी का यूज़ करती है, लेकिन इसमें माइको कंपनी का लगा हुआ है। अच्छा, अब नीचे की तरफ देख लेते हैं। जैसे इसका जो आगे का एक्सल है वो आप देख सकते हैं, काफ़ी हैवी है ये। ये ऐसा नहीं है कि बाद में लगवाया इन्होंने, ये कंपनी फिटेड ही है, पहले इस तरीके से आता था। और एकदम सीधा है ये, एकदम स्ट्रेट है। आपके जो आ रहे हैं वो बीच से थोड़े से टेढ़े आ रहे हैं, लेकिन ये एकदम स्ट्रेट है। इस साइड आप आ सकते हैं। इसमें यहाँ पे डीजल फिल्टर उस साइड में दिया हुआ है। ये हाइड्रोलिक फिल्टर है जैसा आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका स्टार्टर माउंट किया हुआ है, जैसा कि पुराने प्लेस पे ही किया हुआ है, लेकिन अब क्या है कि एक साथ आ रहा है, ये सेपरेट अब अलग कर दिया हुआ है इसमें।
ये सब चीज़ें उसमें नहीं है।
यहाँ पे इसका डीजल फिल्टर दिया हुआ है। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ इसमें देखिए जो अभी मैंने देखी, ये जो पाइप वाला सेक्शन है ये देख सकते हैं, और गाड़ियों में मैंने नहीं देखा है।
जहांगीर भैया
ये नीचे की तरफ जाके आपके गियर वाले सेक्शन में अटैच हो गया है। अगर किसी के पास इस टाइप की पुरानी गाड़ी है तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि क्या है और कैसे काम करता है। ये मिडिल गियर के साथ में ये आता है। इसके गियर का सेक्शन आप देख सकते हैं,
मछली उछली मारे जात का और का हुआ देखत नहीं लेके दौड़त हुआ लोग।
ये लो और ये आपका लो हाई वाला और ये आपके चार गियर। जो गियर आप देख रहे हैं ये पुल्ली गियर है।
जब लगावा
इस, इस इन गाड़ियों में पीछे पुल्ली आती थी, आ, तो ये उसके लिए दिया हुआ गियर है, क्योंकि इसमें और कहीं आप
साइडिया में रूटरवा जब लगावा जाता नचावत है तो उहे गेरवा
अच्छा रोटर रोटर चलावे के चली चल गई है
साइड में कोई गियर नहीं देख सकते आप, तो यही वाला गियर है जो पुल्ली गियर आजकल गाड़ियों में एडवांस कर दिया, ऊपर के साइड में आ रहा है। तो यहाँ पहले यहाँ हुआ करता था, ठीक है।
हाइड्रोलिक फ़िल्टर कहाँ है जहांगीर भैया?
इसका हाइड्रोलिक लॉक आप देख सकते हैं यहाँ पे माउंट किया हुआ है।
पूरा सिस्टम इस तरीके से था। ये विंटेज है, काफ़ी 1991 की ये गाड़ी है स्वराज। इसमें बैटरी का सेक्शन पीछे था, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं बैटरी यहाँ लगाई जाती थी, यहाँ पे लगाई जाती थी ना भाई, पहले यहाँ लगाई जाती थी, लेकिन अब उन्होंने आगे की तरफ इसको सेट कर लिया है।
हाँ पहले वही
और इसके टायर बारह चार अट्ठाईस के हैं पीछे वाले, काफ़ी छोटे हैं, और आगे वाले आपके छः सोलह के। ये आपका एयर क्लीनर, काफ़ी पुरानी गाड़ी है ये। स्टार्ट करिए भैया। तो आप इसका साउंड सुन सकते हैं। उस टाइम 1991 में भी इस गाड़ी में हैंड ब्रेक आता था। Hand brake in the sense कि अब गाड़ियों में मतलब सीट साइड बगल में आ रहा है, लेकिन इसमें जब आप इस पूरे ब्रेक को दबा लेंगे उसके बाद से इसको लॉक कर देंगे। इसकी जो गाड़ियाँ 2010 उसकी हैं उनमें देख सकते हैं आप, लेकिन ये काफ़ी पुरानी गाड़ी है, इसमें उस टाइम भी मतलब इन्होंने दिया हुआ था। अब जो नई गाड़ियाँ आ रही हैं उसमें साइड माउंटेड आ रहा है। जैसे मैंने आपको विंटेज दिखाया 735 का, अब ये देखिए जो अब नए ट्रैक्टर्स आ रहे हैं, ये 2018 का मॉडल आप देख रहे हैं स्वराज 735। जो मैंने आपको विंटेज दिखाया वो 1991 का मॉडल था। अब इसमें फ़र्क देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे डीजल फिल्टर देख सकते हैं, वाटर सेपरेटर देख सकते हैं, यहाँ पे दिया है, उसमें सिर्फ डीजल फिल्टर था, वाटर सेपरेटर का उसमें नहीं दिखाई दे रहा था कहीं। और इस साइड में आप देख सकते हैं जो इनका हाइड्रोलिक पंप देख सकते हैं आप, और स्टार्टर यहाँ पे आप देख सकते हैं, हैंड ब्रेक यहाँ पे भी दिया हुआ है।
सीधी जी में ना?
और जो इनका ये हाइड्रोलिक लॉक करने के लिए ऑप्शन दिया है वो यहाँ पे दिया हुआ है, उसमें काफ़ी आगे की साइड में था।
अभी है लेकिन है खत्म लग रहा है।
और इस गाड़ी में आप देख सकते हैं बोस का इनलाइन पंप दिया हुआ है, और उसमें जो है आ, हमारा माइको का था, ये थ्री सिलेंडर है जैसा आप देख सकते हैं आप। और यहाँ पे आप इसके मॉडल्स वगैरह को देख सकते हैं जो मेंशन्ड है, और उसकी कुछ डिटेल्स।
बहुत अच्छी गाड़ी है ये एवरेज के मामले में।
पहले किर्लोस्कर का लिखा हुआ था उसमें, अब यहाँ पे इसमें कुछ चेंजेस कर दिया गया है।
एवरेज चलाओ तो क्या जवाब नहीं। नीतीश कुमार भी भैया यही है।
Swaraj division tractors Mahindra and Mahindra LTD लिखा हुआ है, उसमें कुछ और डिटेल्स थी जैसा मैंने वीडियो में सब दिखाया, आप देख सकते हैं। और जो यहाँ पे वो जो सेक्शन दिया हुआ था पुल्ली शाफ्ट के लिए, देखिए अब ये रॉड बढ़ा दिया गया है, ऊपर के साइड कर दिया गया, ये वाला सेक्शन है वो इस तरीके से चेंज कर दिया हुआ है।
छः अट्ठाईस है।
इसके टायर की साइज़ देख सकते हैं आप, बढ़ा दी गई है, तेरह छः अट्ठाईस कर दी गई है, और आगे का छः सोलह का ही होगा, छः सोलह है ना आगे का।
तो नहीं सब में एक सिंपल है सेम ही रहता है।
आगे का टायर छः सोलह है, पीछे के टायर की साइज़ इसमें बड़ी कर दी गई है।
आओ बैठ जा जा।
आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें desi Agro. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।